नमस्कार दोस्तों, haryana online preparation YouTube channel पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, कल haryana male constable haryana police का जो एग्ज़ाम हुआ था मेल कांस्टेबल का, तो उसकी answer key ऑफिशियल आ चुकी है। जिस किसी भाई को किसी क्वेश्चन या किसी answer key में किसी आंसर में प्रॉब्लम है तो उसके लिए अगर आपको objection लगाना है तो उसके लिए आज हम आपको पूरी वीडियो बताएंगे। उसके लिए आपको हम एक डायरेक्ट आपको लिंक देंगे जो वीडियो में मिल जाएगा और वीडियो में पूरी तरह स्टेप बाय स्टेप आपको बताया जाएगा कैसे objection डाल सकते हो। तो आप पूरी वीडियो को पूरी अंत तक देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो ये नोटिस भी कल आया था दोस्तों, male constable general duty advertise number तीन दो हज़ार अठारह, कैटेगरी नंबर जीरो वन और पुलिस डिपार्टमेंट haryana. तो दोस्तों पूरी वीडियो देखें अंत तक, धीरे धीरे सभी बातें आपको बताई जाएंगी। और ये मॉर्निंग इवनिंग सेशन आप जो भी है वो आपको बताऊंगा मैं कैसे डालना है। और ये देखिए दोस्तों, अठारह एक दो हज़ार उन्नीस, अठारह एक दो हज़ार उन्नीस से आप इक्कीस एक दो हज़ार उन्नीस पाँच बजे तक, मतलब परसों पाँच बजे तक आप objection डाल सकते हो। और कैसे डालना है objection हम आपको लिंक बताएंगे और आपको समझा रहे हैं, तो आप आराम से देखिए दोस्तों। देखिए दोस्तों, जो लिंक था वो हम यहाँ कॉपी कर रहे हैं, आपको ये लिंक वीडियो में मिलेगा दोस्तों। और ये देखो दोस्तों, डायरेक्ट आपको एक लिंक से सब कुछ मिल जाएगा, HSC objection monitoring app. तो ये है दोस्तों, आप यहाँ सबसे पहले name of candidate step by step दोस्तों आराम आराम से जो चीज़ है वो आराम से फिल करनी है। आगे देखिए दोस्तों, जो रोल नंबर था आपका वो भरना है। चलो हम रोल नंबर कुछ भी मान लेते हैं, जैसे हमने ये रोल नंबर फिल कर दिया दोस्तों। आगे देखिए, आगे है दोस्तों ईमेल आईडी। ईमेल आईडी जो अपनी है वो भर दीजिए, हमने भर दी ये, ये ईमेल आईडी भर दी दोस्तों। और आपको अपनी ईमेल आईडी ही भरनी है जो आपने पहले यूज़ कर रखी है या पहले दे रखी है। आपका मोबाइल नंबर जो आपने पहले यूज़ कर रखा है, जिस पे आपके नोटिफिकेशन आते हैं hssc वगैरह के एग्ज़ाम से रिगार्डिंग। तो ये देखिए, ये हमने किसी का भी जो सॉरी, ये देखिए दोस्तों, ये हमने मोबाइल नंबर फीड कर दिया। आगे है नेम ऑफ पोस्ट, तो आपको पोस्ट का नेम लिखना है, male constable, haryana police male constable पूरा लिख दीजिए। ये देखिए दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप पूरी वीडियो देखिए अंत तक, पूरी आपको समझाया जाएगा कहाँ कैसे कर। एडवर्टीज नंबर आपको बताया था मैंने तीन जीरो तीन दो हज़ार अठारह, जो उसमें लिख रखा था नोटिस में, वहीं यहाँ पे फिल करना है दोस्तों।
और कैटेगरी नंबर ज़ीरो वन जो उसमें लिख रखी थी नोटिस में, और आपको पता भी होगा जब एग्ज़ाम फिल हुए थे तब। फिर पूछ रखा दोस्तों डेट ऑफ एग्जामिनेशन कब हुआ था, तेईस को, तेईस दिसंबर, दिसंबर को हुआ था दो हज़ार अट्ठारह को, ये आपने यहाँ फिल कर दिया। ठीक है दोस्तों। फिर मॉर्निंग या सेशन, कोई भी सेशन हो आपका, उस पर टिक मार्क कर दीजिए, मॉर्निंग कर दिया। बुकलेट सीरीज़ आपकी क्या थी, कोड क्या था बुकलेट का, जो आपकी ओएमआर में अब जो आपके पास है उसमें भी मिल जाएगा, आपने सी कर दिया। तो इसको आपको सबमिट करना है दोस्तों, ये हो गया सबमिट। अब आगे देखिए HSC answer key objection receiving form, ये है दोस्तों आपको question number for objection, question number आप मान लेते हैं फाइव objection हमें। Please select type of objection, किस प्रकार से आपको objection है, answer key रॉन्ग लग रही है, आपको उसका आंसर गलत लग रहा है या क्वेश्चन ही गलत है। हम मानते हैं answer key ही में कोई आंसर गलत है, तो आप क्या आंसर मानते हैं, हम मानते हैं बी आंसर, और hssc ने दे रखा है ए आंसर। ठीक है, तो ये सोर्स पूछ रखा दोस्तों आपको कहाँ से मिला है, मतलब ये आपको कहाँ से मिला, तो हमने लिख दिया plus one, plus one bio, plus one की बायो की बुक से मिला, जैसे plus one N C R T लिख देते हैं, एन एक minute sorry N C E R T, sorry एक N C E R T, तो plus one N C R T bio, तो वहाँ से हमें मिला। पूरा बुक का नाम लिखना दोस्तों, मैंने शॉर्ट फॉर्म में लिखा, लेकिन आप पूरा लिखना है जहाँ से आपको ये मिला है आंसर, या कहीं भी आपने कहीं से भी हेल्प ली है। और आपके पास यहाँ पे कोई फाइल है तो वो चूज़ करके लगानी है, जो आपको पीडीएफ हो या कोई आपको स्क्रीनशॉट ले रखा हो, वो आपको यहाँ करनी है। और ये आपका objection final submission close this window, आप इसको फाइनल करके क्लोज कर सकते हैं। सेव, सेव कर दिया और आपको roll number, question number, correct answer mark, ये आपको फाइनल में बाद में आपको पता चल जाएगा आपका सक्सेसफुल हुआ है या नहीं। सेव ऐड अनदर objection या और कोई objection करना, आप ये एक ही क्वेश्चन है, दो objection का दूसरा क्वेश्चन है, तो आप ऐसे objection लगा सकते हैं दोस्तों। आपको समझ आ गया होगा। हमारे साथ बने रहिए, हमारे यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें दोस्तों। और अगर कोई भी प्रॉब्लम फिर भी आती है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।